आपकी है, ये एक नया निवजन प्राकिया गया था, तो कि आपका तबका जो है, वो बहुत अस्मांदा है, आज में बसका हूँ, अगर दिस अतर साम से आपको डिर्वेशन मेरी, मगर आज पी आप देखेंगे, ये तबका हर गाओं में अगरी अस्मांदा है, एक बात कि इतना करने के बात में, आज से पांचा से आपकी है, जो बहुत चनाता है तो आपका साथ में, उसलों मुई समझ में कि आपको हो का है, हम लोग गुलाम, जो जमीनों के मालिक थे, उनके गुलाम थे हैं, कश्मीर में ये हाल था, कि अगर सोला भोर या चावल की उस खेट से निकलती थी, तो जो मालिक था वो खोरे पर आके, अगर चाता तो आगा, वो थोड़ा सा चावल आपके लिए देता था, बाकी सब ले जाता, ये आलत थी, कि हमारे लोगों के पास पजामा नहीं होता थ था, वो मस्चिद में पजामा लड़काते थे, और जब कहीं जाना हो का शहर में, तो वहां से वो पजामा लगा के जाते थे, और जब बापा काते थे, उसको धोके फिर वहां पे लगाते थे, प्यालत थी, इतनी खरीबी थी, इतनी प्लास था, और इतना जबर्दस्त हम में जल्म था, हमारी बेटियों की इशत, ख्याती कि, हमारी माओं की इशत ख्याती ख्याती कि, मगर हम उपनें परिशने क्रिके बात नहीं कर सक्uttловों, हमने देखा है। कि देखा कि किस मुस्रीबत. ये नहीं देखा कि हिंदू है, मुसल्मान है, ये देखा कि ये इन्सान पिसरा. और इन्सान को आपकी उठाना है तो हमने वह कदम उठाने है, जिसने आपनी टाम को पर खड़ा हो सकते. अल्ला ने उनको मोफा दिया उको मजाई जुब जे कलम से आपको समयने देगी कोई मावजा नहीं लेना पड़ा उन्हें जवालाव से जगाई इनने भाप अशा बना लिया है इस जिंदगीर की सिंदाश होके मावजा नहीं लेगी उसे मानना पड़ा आज जब आपके जबीनिया अपनी है वारूख अब लोग क्या करना पड़ता है रिजर्व सीट आपकी साथ है एक भी नहीं है फिर मुझे क्या करना पड़ता है मुझे अपर हाउस में आपके मेंबर को रखना पड़ता है कि आपकी आवाद करो चाहा कि अबर्ड आप लोग उध्यों के सब्सक्राइन आप लोगों को अपर देखा है राजाअक romance दॉक्टर हैं, इंगिनियर हैं, बड़े-बड़े अफसर हैं, वो याद रखेगा, वो नाश्राल कांफरस की देन है, वो बुझाते हैं, वाज आपके पास भगवान राम को बूखो, अरे का भगवान राम के वो मानिक हैं, वस्थ अपका है, आपको भी कोई हक नहीं है, भी आज़े हैं, हर एक को अपना अपना हक है, जो ही आप उसको ट्रांस्ग्रेस कर रहोगे, तो वह ही पर आपकी तक्रीफ में शुरू होगे हैं, उसे ट्रांस्ग्रेस मत करो, उसी मैं रहो और चलो, कि दूसरा ये ना माले, कि तुम उसकी बुन्यादी हाद से उसको भारी क्या माले, उसकी बाड़ी को नहीं मिलना चाहिए, अपी बढ़ा होगे, मैं उसके पूर्चना चाहता हूँ, कि इनको हक नहीं, इनका भी वह हाल है, वह छोटी जमीन है, वह छोटी सा गाल है, वह भैंस है या गाय है, वह रहने का तरीका हो, वो राजपूत हो, वो मुसल्मान हो, वो हिंदू हो, वो शजूर गास्ट हो, बराबर वैसे ही रहते हैं, कोई फरक नि, जब तुम्हें मिलके तुम उख सकते हो, तो ये क्यों नहीं उख सकते, कि इनका हद दबाओगे, जाननम जाए ऐसी हकूमत को जो किशी के साथ इनसाफ नहीं कर से, जाननम जाए, हकूमत को इनसाफ करना है, हद तबके से इनसाफ करना है, हर लोगों से इनसाफ करना है, जो पस्मांदा है, अगर तुमने हिंदुस्तान बनाना है, तो हिंदुस्तान एक के लिए नहीं है, हिंदुस्तान सब के लिए है और बराबर है, Constitution guarantees everybody's freedom, guarantees, it guarantees human rights, उसकी तरफ टे, मुझे बहुत खुछी है, कि आप लोग आए, मुझे मौका मिला आपसे अपने विचार रखने का, मगर इसमें अमल करें, अमल से कुछ होता है, और किजी की से नहीं होगा, जब तक अमल नहीं होगी, जब तक कुछ नहीं हो, आपतो है,्क गीन एक नहीं होगा ह气घ का, कि नहीं होगे सक्र genuinely नहीं होगे का, कि आपने का. कि चले है, यह कि इस एऽ सफे ला I am no better than you we are all the same howsoever your religion may be anything he created me like you and I don't see any difference I have never seen any difference my God has taught me this that we are all one we have come we have to go and we have to face Him face Him what we are going to do the dunya bhot arji hai 200 saal bhi ji hoge tabbhi jana hai humare ek pegambar saare 900 saal zinda rahe that we are going to do that we are going to do that we are going to do to be a with the that we are going to do né it yes yes और जब किष्टी तियार होगी उसे का बुलाओ उनको जो तुम्हारे साथ अल्ला को मानने वाले हैं मुझे मानने वाले हैं उसमें जानवर आदमी जो कुछ मी था उस किष्टी में आ गए उसका बेटा और उसकी बीवी नहीं मानते कि वो है बेटे ने का हुआ मैं पाहड पर चढ़ जाऊँगा यह का है यह रेकिस्ता में यहां जे पानी आएगा उसे आगा बेटा पानी आएगा मैं कहरहा हूँ उसको माने वीम्यों का है दीमी ने दी माना अने वह है पानी जमीन से इतना निकला है, आसमान से इतना फुरा कि समंदर बन गया, सब को डुबो गया, और नू की इस इश्की को पार ले गया, जो उसको मानने वाले, आप से भी कहता हूं, उसके सिवा कोई ताकर नहीं, जो न मैं प्राइमिस्टर क्या, सारी दुनिया का प्रेजिडन बन जाओं, अब जिस नाम से तुम पुकार, फरत मत कर, मेरा धर्म मेरा है, मैं तुमारे धर्म की इसाद रहता हूं, तुम मेरे धर्म की इसाद रहता हूं, तुम मेरे धर्म की इसाद रहता हूं, तुम मेरे धर्म की इसाद रहता हूं, वो तुमारी जमात को हो या नहीं हो, मैं भी वजीर आला था पूछक्य अन्से जो बी जेपी के member थे उस लग्वक्त या दूसरी पार्टियु में member थेzdहर कि और मेरी जमादसे पूछिये मैं उन्हें ज्यादा था इनसे पूछिये उनको जादा सुनता था क्यूंको न लगे क्योंकि हमिन की जमाद के नहीं हैं तो मैंने सुनना नहीं है उदंपयोर के MP थे, MLA थे senior most हिजर रंगुप्ता जी, खुदा उनको स्वर्ग मजबाई इतने नेक आदमी थे बक्सा लेके आते थे अपने अलाके के बात करने के लिए मैं कहला नहीं मैं Chief सेटी को वहाँ पताता था तर कहता था सुनिये, इनके مسائل क्या हैं वो अपने लिए कभी ने मांगते थे लोगं के लिए मांगते थे या मेरी मुश्किल वहाँ ये है मेरी वहाँ पुलीस की भरते नहीं हुई है मेरे लिए वहाँ ये नहीं हुआ कि मैंने उसके पास जवाब देना है क्या तुमने इंसार किया या नहीं कि दो अपनों को छुकराता था उनको बुरा लगता था और मैं समझता था उनका दिल ठूट गया तो मेरा उसके सामने जवाब नहीं है आज क्या है आज ये चुन चुन कर देखते हैं हमारा आजमी कौन है उसको जहां से यहने जो सबसे बड़ी बड़ी जगा होगी बहाँ भेड़ दे बलकि किसी लाग इस तरीके से उसको नौकरी सहीर निकाल दे है सब्सक्राइब के लोग को लोग घजल हो दे खबिल को हतम हो गए बाहर से ओपर लोग को बिठा रखा है जो ने तो हमारे कल्चर को जानते नहुमारे सिंदीगी को जानते हैं हमारी हिस्टी को जानते हैं तारीक को जानते हैं कुछ नहीं जानते ये समझे हम तो सथ साल तक है, ऐह तैं क्या गम है? हम ये वो नहीं देखते हैं, जब वो आता है सकत्य वोग झाना कhésitez, तो कुछ इपको हम उठा के लिवा है इंसाफ करो में ये यूटता है नुंसाफ करो इंसाफ करो वोही सब को महार इतना अल放त है आपको जो बड़े कहते हैं अपने आपको क्या उनको अलग बगवान है उनका राम अलग है और आपका राम अलग है में कमें कमें आर्सों आते हैं ये देखकर कि हमारा श्रवात कब ठीक होगा पच्छतर साल होगे हमको आजाद होए मगर इस बर्बादी से आजाद नहीं हो इस उंची और नीची जाट से नहीं निकल देख सकते हैं कितनी सुद्धी की और आएंगी और तब ये समाज बद्लेगा आप हैरान होंगे मैंने वलायत में बारा साथ था था हस्पताल में जो टोइलेट साथ करने वाला है सफाई करने वाला है वो मेरे साथ खाना खावा है यहां दिखाएंगे मुझे कोई नीची जाट को उपर को लिए जाट कुर्सी देगे यहां तो अलग बाप उसे साथ बैठना अलग बाप जाट कोई भी हो सकता है काम काम है और इंसान तो इंसान है उसमें तुम फरक करो उसमें तुम यह को क्योंकि एकाम करता है कि यह है यह यह मरगट मैं जलाता है इसे यह नीचा है निदो मेरा दोस्त मर गया तो जो आशिस अस्तियां जो थे वो लेके हम वो गये भर्दवार गये तो शाल रखा था उस्तियों पे और वो पॉंड रखा था सोने का और कोई जी ने इसकी बाती कर वो सिर्फ कुर्सिया जीता चाहिए बस हुआरे बच्चे बेका पड़े लिखे जैसे अभी इनने कहा बड़ी बड़ी ताली में पाए हुए घरों में बैठे हुए अपनी किस्मत को रो रहे हैं कि यार मेरे बाप ने सब कुछ ठोड़के मुझे पढ़ाया है आदी रोटी मेरी मा ने खाई है मुझे पढ़ाया है कि आखर मैं उसकी खिद्मत कर सकूँ उसके वज़ाए ये बाहर से ना है हर्याना से पंजाब से जैसे कि हमारे बच्चे थर्ड रेट है कब इनको होश है हमारे डाक्टर वेका है इंजीनेर वेका है जब अभी गटकरी जी आए और सिरिनगर में बहुत बड़ा समेलन हुआ शेली कृष्मीर कंवेंशन कंप्लेक्स में मैं उसे गुजारिश्ट मैं हजूर इतनी बड़ी बड़ी टनले बन रही है क्या हमारे इंजीनेर्स काबिल नहीं है कि वो काम कर सके क्या हमारे मजदूर नहीं है जो पथर उठा सके क्यों आप दूसरी जगों से लागें क्या हमारे लोग बेकार नहीं है बुखे नहीं है नंगे नहीं है हनने मुझे खास लिका कि नहीं हम इसकी त़र तोज्जह देए खजा जाने हैं क्तावज्य कब हम लोग इंसे जादा नहीं हम अपना हक मगते हैं हम नहीं मंगते हैं किसी और रियासत का हक हम अपना हक मंगते हैं तुम वह आकम से चीन रहे हो ख़वरदार रहिए आतर शुशार पहाड तयार हो रहा है वदर ना खास्ता हम सब को लेके दूबाएगा तो फिर देखता नहीं है कौन निमाजी है कौन मंदिर जाने वाला है कौन उसकी पूजा करता है नहीं करता है वो सब को बराबर उठाकि नइ जाएगा है जब बारिश पडती है तो वो देखता है कि ये मेरा पूजने वाला है इसको मेरा बारिश दूगा और ये मेरा 10 क्रौर कमाल बेते ते पाए हम 20 क्रौर कमाल बेते थे बाए चुम्टा सुम्टाथ मैंने का यहाफ़ तो तुम लोग ही आए हो क्योंकि हमारा खुदा कहता है उसमें कुरान में कि मैंने जो तुम्हें बर्कतें दी है वो तुम्हारे लिए नहीं है वो उनके लिए भी है जो तुम्हारे से कमजोर है उनको दो और नहीं दोगे और ना मेरा शुक्रिया करोगा और जिसे तुम तक पहांचाया है तो मैं यह सब कुछ तुम से ले जाओंगा और तुम फिर चिला होगे ठीक होगे कि हमें वापस करो वापस निकार वाल हुआ हमार क्योंकि हम उसको भूल गए और आज भी हम उसको भूल रहे उसका दामन ठामो उससे मांगो परवदिगार हमारे गुनाओं को अफू करो और हमें इस मुश्किल से निकाल ताकित वो है मैं अभी अपनी लीडर सत्मत को और से मिलने आया एक वक्त था जबकि यह समझते थे वो बचे ही नहीं और डाक्टरों ने कहा यह छे मिन नहीं बोलेगी डाक्टर खुदा नहीं है खुदा हुआ है तीसरे दिन यह देखिए उसका कमाद तीसरे दिन वो अपने पती को नाम देखिए और फिर ऐसे बोलने लगती है जैसे कि वो बिल्कु ठीट यह किसका करिश्म है और हम उसको बूल गए और इनको समझें यह जो आज बैटे हुए यह मालिक है यह वक्ती मालिक है उनको भी उबना जिस तरह बाकी उबदाए उसके लिए भी दौआ करिएगा बगवान अल्ला उसको जल्दी से सेब बख्ष ठीक हो जाएगा फिर हमारे साथ बैसे यह है उसकी कुझे हमनों बहुत सियासत करने रहते है तुमारे कभी हुई धर्म की तरह भी बात है धर्म को गंटी बजा के चलना पड़ता है कोई बड़ा भ्रह्मन तो है वो तुमारी शकल ना देखे मैं मुसल्मान होके तालाब में ना गुसल कर सकता हूँ मगर तुम हिंदू होके उस तालाब में गुसल नहीं कर सकता है यह आज भी सथर साल के बाद भारत की हालत है राजिस्तान में जहां मैं पढ़ता था वहां ना थे तो अरवा एक मंदिर है बहुत प्रश्चीन मंदिर है मैं जब वहां पढ़ता था मैं मुसल्मान होके मंदिर जा सकता अगर शजूर कास्पवाला उसकी पोडियों से नीचे भागवान को बाहर से सलाम कर सकता था भागवान के दर्शन नहीं कर सकता यहाल है कब तक तुम लोग यह बर्दाश्चा कब तक तब होगा जब तुमारा समाज उठेगा और तुम इसके खलाफ आवाज उठा सकोगे तब तुमारा समाज उठेगा नहीं कि तुम दबे रहोगे और हर वक्त दबाई जाओगे इसले अपने आपको उस तक पहुंचाओ उस मंजिल तक पहुंचाओ क्योंकि उस उपर वाले ने हर एक को बराबर का बनाया है यह नहीं कह सकते हो कि मेरा दिमाग तुम से बहतर है और तुमारा दिमाग मेरे से लिए खबरदार मैं डॉक्टर लोके आपसे कहता हूँ उससे सब को दिया है बराबर दिया है मकर हम लोग उने जो बड़े बड़े समझते हैं अपने आपको उन्होंने आपको इतना डौन कर दिया कि हम समझें कि हमारा दिमाग भी नहीं है आज बड़े से बड़े डॉक्टर शडूर कास्टिंग बड़े से बड़े जहाज उड़ाने वाले जो सोलो सोलो घंटे जहाज उपता है दिल्ली से अमरीका उसके चलाना वाला आपका है आपके दिलित से आता है दोक्टर दोस्ट के माँ पुरी माँ मुझे कहती है इस और क्या है राम राम का अलिए बेटा राम विश्व का राम है वो सिर्फ भिद्यों का राम भुझे का अलिए अधिर जब को बोलो युँद पिस्टेव परो अच्छा ब्यादे है गंटिया में जाते हैं आपके सामने आप लोगे समझते है कि बस यह आगया और राम लेक्या आगै आप नहीं करेंगें जिए मालिक मन कहें रामिक है तामाली नहीं को बारक अब्दूला कल कहें नहीं अल्ला को मालिक हूं जाने वालों अल्ला को फिटकार है मुझा इपकार है जाने वाला सबनक़ है कर तुला कहते बारक जाने इपकार है तामी सकते हैं सुवारेत्य है प्रशीवन, प्रेक, तेरा पधान के बैशने, गोड़ा, आदे आपने को, इसंत, सिर्याद के पासे, और आपको ऐसे, और खासकर हमारी माए, बहने, वो समझते कैसे भगवान ही आ गया, इप रामी, यह नहीं देखे के भगवान के रूप नो कौन सा शैतान है, नहीं देख आपने प्हुर्च और यह भिगवान के अवरख धारा श्राफल इंच, आपने इक पाओंपे ख़ाओना, वो को मिरेख ध़गको कौन पाऌ डाकार, लुन्हाँ प्राइस, एक कोईवान केक मैंयों, ओया से, जोड़ यहा रूप नितिखे कौने अफ्सबयाद यह जहाना तो आपके लेकां करें नहीं करोंके ननुक्षान में तुम होते वारू कंजिला नहीं